नमस्कार दोस्तों अंबाला ब्रेकिंग न्यूज पर आप सबका स्वागत है आज हम एक मुद्दा आपके सामने लेकर आ रहे हैं कि जो चुनावी महौल है वो एक बार फिर गरम हो चुका है यही कारण है कि सभी राजनेतिक पार्टियों के जो नेता है वो एक बार फिर चुनावी मेदार में उतर चुके हैं गौव गौव जा रहे हैं लोगों से बाचीत कर रहे हैं और साथ में ही एक बार फिर आई-म-ट कर दिया मुझे रखता है जिन तो ठीक नहीं होता है जिन के वारे में ऐसी राय है कि वह लोगों के स्वास्था को भी खराब करता और चंदता के लिए लगों में डर भी फैदा बता तो जिन तो बहर आना लिए चाहिए आई-एम्टी जो है वो बन जाता शहर में विनोज शहर में आई-एम्टी को लेकर आये थे लेकिन जो भाजपा के ही कुछ नेता है उस समय जो आपोजिशन में थे उन्होंने बनने नहीं दिया क्या मतलब अम्बाला को रोजगार की जुरूरत नहीं है या अम्बाला में लोगों को रोजगार नहीं चाहिए और खिसान ने उसे औरबभाने बाहाव में इन प्रुर्परटी डिलर सरकार से जुड़े लोग थे वो उन प्रपरटी इसको खरीद लेते थे ससते दामों में और बड़े लोगों को उसको महंगे धामग में बेए देते थे हमारा केवल ये विरोध था, रोजगार के प्रती हमने कभी विरोध नहीं किया, रोजगार दे हैं, चलवाया भी नहीं, नी रोजगार किस के हमागी बात करें, हमने तो नहीं देना था, आप कॉंग्रेस के समय के सासन की बात कर रहे हो, अपने सासन में आपने क्या कि, हमारे सासन में हमने रोजगार दिया ना देखिए कॉंग्रेस का 10 साल का सासन सरकारी नोक्रिया 20,000 भारतिय जन्ता पारटी का 4 साल का सासन सरकारी नोक्रिया 30,000 सिर्फ 4 साल में उनके 10 साल में 20,000 हमारे 4 साल में 30,000 सरकारी नोक्रिय इसके अलावा जो हमने प्राइवेट अजन्सी में या जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें लगभख डेड़ लाख लोगों को नोकरी दलवाई है रोजगार का मतलब फिर नोकरी नहीं होता हमने इतने ही लोगों को हरियाना के अंदर जो लोन है वो सरकारी बेंकों से दलवाया है ताकि लोग अपने पैरों पे खड़ा हो अपने इंड़स्ट्री लगाए और बल्कि ओर लोगों को रोजगार दे तो हमने उस विश्ट्रूं को चलाया है रहा ऐसा क्यों या क्या कारण है कि अंबाला में तो बड़ी इंड़स्ट्री लगाने की कवायधी नहीं कि जो एक इंड़स्ट्रियल हब के रूम में आपको पता होगा पर हमारी सरकार, विपल गोव ईंसी नहीं जगए दी है। उनको कागज इजी किये हैं। और आपने देखा होगा गुरुग्राम, फृरिदाबाद जो यह निक NCR एरिया है उसमें इंडरस्ट्री बहुत। कि अमबाला में रोजगार के लिए भाजपा सकार रहे हैं क्या किया और अगर अब I.M.T. का जिन भार आ रहा है तो क्या इस चुनावी समर में आप वादा करेंगे कि फिर से भाजपा को लाएं शायद I.M.T. मिल जाएं देखें मैं अमबाला भाजपा का प्रवक्ता नहीं हूँ मैं भारतिय जनता पाइटी हर्याना प्रदेश का प्रवक्ता हूँ इसलिए मैं हर्याने की बात करूँगा मैं हर्याना में रोजगार की बात करूँगा मैं हर्याना में इंडरस्ट्री की बात करूँगा जहां त तो आप चाहेंगे और आप जो है दावेदार भी है तो आप चाहेंगे कि अमबाला को जो है और अगर आपको टिकेट मिलती है आप जीत कर आते हैं तो आप अमबाला के लिए क्या कुछ सपना जो है वहां को मिलिए देखिए अमबाला से मैं 2009 में चुनाब भी लड़ा हूं भारतिया जनता पाया टिकेट पर और स्वभावी के से एक राजनीति कारिकरता की इच्छा रहती है कि वह विधायक बने लेकिन वर्तमान में हमारे विधायक स्री असीम गोईल जी है और मुझे लगता है कि जितना विकास वो करा रहे हैं प्रदेश से जितना पैसा आ रहा है अमबाला का नक्षा आपको बदलता हुआ दिखा करके और अमबाला शेहर से बाहर निकलने वाली सड़का है यह सब आपको दिखाई दे रही है पक्षियों की माने तो सब अधूरा पड़ा है देखिए कहाम ऐसा नहीं होता कि उपर से उठाया कहीं चिपका दिया विकास का मतलब होता है फेजिज में काम होना तो फेजिज करता हूं कि अमबाला जो कि एक कमिशन ने दुनिया का या से खासकर एसिया का सबसे गंदा शहर कहा गया था उसको हमने अच्छा करने में बहुत बड़ा योगदान दिया है एक विधायक अमबाला से बने मंतरी भी बने और कहते थे कि हमारे हर्याना के मुख्या मंतरी के नाक के बाल हैं विनोश अर्मा जी कि मैं बात कर रहा हूं दस साल वो विधायक रही है लेकिन अमबाला का नक्षा नहीं बदल पाए इतना पैसा उन्होंने सीवरेज के नाम पे हर्या धाई सो तीन सो क्रोड़ रुपे अमबाला में लगा दिया लेकिन अभी भी सीवरेज आदरिया मुख्या मंतरी एक ठादारी को आ रहे हैं अक्टूबर को और उसका से लान्यास करेंगे तो यह विकास होता है उन्होंने बताए कोन सी इंडस्ट्री लगा है यहां वरिणा में कोन सा यहां कॉलेज खोला पारा स्वाल फिर वहीं खड़ा है कि अगर आप विधायक बनते हैं आप चुनाब जीते हैं तो आप अमबाला के विकास करें क्या कुछ बड़ा करने जा रहे हैं क्या सपना लिए बठें आगे मैंने कंदे से कंदा मिलाकर आगे आपर आई इसके लिए हम प्रियास करेंगे प्रियास करेंगे चलिए तो ये थे हमारे साथ भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता संजे शर्मा जिनका साफ तोर पर ये कहना है कि भाजपा ने चों मुखी विकास किया है केवल अंबाला ही नहीं पूरे हर्याना में विकास किया है और ये विकास विपक्षियों को नहीं दिखिरा हाला कि IMT के मुद्दे पर इन्होंने बोलने से साफ बना कर दिया यही कारण है कि यह नहीं चाहते कि IMT का जिन दुमारा जिन्दा हो आप जुड़े लिए हमारे साथ हमारे फेस्बुक पेज अंबाला ब्रेकिंग न्यूस पर और इस IMT के मुद्दे को लेकर हम विपक्ष्टी पार्टियों के नेताओं के पास चलेए